नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल Trend Knowledge हिंदी में तो दोस्तों जैसा कि आप सभी ने वीडियो के थमनेल में देखा है तो आज के वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका मोबाइल कितना भी सस्ता हो लेकिन दोस्तों आप अपने मोबा मताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल पे फिंगर लॉक लगा सकते हो जैसे क्लिक किया तो यहां पर फिंगर लॉक देना है तो आपको पता चलेगी दोस्तों तो यहांस आपासानी के साथ कोई भी कितना भी सस्ता mobile हो या कितना भी महंगा mobile हो या आपके mobile में finger lock हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आप आसानी के साथ सभी में skin lock sensor वाले लगा सकते हो तो कैसे लगा? लगाओगे? चलिए आज के वीडियो में आप सभी को बता देते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप अभी तक वीडियो को हमारे like नहीं किया तो यहाँ से वीडियो को like करें यहाँ से हमारे चानल को subscribe परके इस घंटी को all notification के लिए on कर दे फिर दोस्तों यहाँ से click करके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share भी कर दे ताकि आपका दोस्त भी आप वीडियो को देख करके अच्छा सीख पाएगा और वो भी अपने मोबाइल पे सेंसर वाला इसकी लॉक लगा पाएगा उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर किलिक करना है किलिक करता ही आपको एक application लिंक मिल जाएगा तो इस लिंक पे किलिक करके application को आप अपने मोबाइल पे डाउनलोड करना और डाउनलोड करने के बाद मैं उससे आपको उपन करके बताता हूँ कैसे आप उसे यूज करोगे कौन सी वह एप है तो यहाँ वो application देख पा रहे हो तो इस application को आप सभी को दोस्तों open करनी है मैं आप सभी को open करके इसके बारे में settings बता देता हूँ वीडियो को पूरा देखते रहना तभी आपको समझ में आएगी चलिए इसे open करके आप सभी को बताते हैं तो इस application को मैं open करता हूँ आप सभी को यहाँ पर open करते ही दो permission allow करनी परेगी तो आप permission allow करके एक नया pattern बना लेना या तो आप पी नहीं बना लेना ठीक है तो मैं pattern बना लेता हूँ और देखना मैं इसे double confirm करना है तो मैं इसे confirm कर देता हूँ और उसको यहाँ पर दोस्तों आप अपना नाम लिखना ठीक है आप अपना नाम लिखना करके डन कर देना डन कर देने के बाद यहाँ पर आप सभी देख सकते हो कुछ सगन तक वेट करने के बाद कुछ ऐसा interface यहाँ से आप असानी के साथ सभी को permission allow करना है और आप सभी को मैं बताता हूँ permission देने के बाद मैं यहाँ पर ढूंड लेता हूँ वह कहा गया और आप सभी को दिखा देता हूँ यहाँ है वह मैं इसे permission allow कर दिया and back आता हूँ एंड तो थारड परमिसन है and last permission है तो मैं इसे भी on कर देता हूँ ठीक है यहाँ पर on कर दिया and back आता हूँ यह आपका काम हो चुका है and आप आपको लगाना है fingerprint lock तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है more option पर click करोगो तो यहाँ आपसे भी को यहाँ क्लिक करना है जैसे क्लिक क करना है क्लिक करते हैं यहां पर लिखा हुआ प्लीज डॉबल टैप एंड एन होल्ड तो मैं पहले डॉबल टैप करता हूं एंड हो चुका है यह हो चुका है गेट सक्सेस्फूल हो चुका है एंड बैक आते हैं बैक आने के बाद यहां पर आपको त्री लाइन है तो त्री मेरा finger मांगेगा double tap करने के बाद मैं अपना finger open कर रहा हूँ तो यह मेरा open हो जा रहा है इसी तरीकसे मैं Facebook open करूंगा तो यहां पर भी मेरा finger ले रहा है